नमस्कार, मैं डॉक्टर Anant Kumar Singh पटना से। आज इस वीडियो में हम लोग फैटी लीवर के बारे में डिस्कस करेंगे। फैटी लीवर की समस्या दिनों दिन बढ़ती जा रही है और उसका कारण हमारा लाइफस्टाइल है। दिनों दिन हमारा भोजन रिच होते जा रहा है तथा हम आराम तलबी होते जा रहे हैं, शारीरिक परिश्रम का अभाव होते जा रहा है और इन कारणों से फैटी लीवर में बहुत समुचित इलाज की व्यवस्था आज कहा जाए तो नहीं हो पाई है, क्योंकि ये एक लाइफस्टाइल रिलेटेड डिजीज है और लाइफस्टाइल से ही इसको टैकल करना पड़ेगा। तो आज इस वीडियो में आज के डेट में क्या उपलब्ध ट्रीटमेंट रेमेडीज हैं हमारे पास और हमें क्या सब करना चाहिए, इनको हम डिस्कस करेंगे। शुरू में मैं एक प्रेजेंटेशन के माध्यम से आपके को फैटी लीवर के डिफरेंट एस्पेक्ट को समझाऊंगा तथा अंत में मेरे गुरु प्रोफेसर डॉक्टर बी के अग्रवाल मरीजों के कुछ प्रश्नों के आधार पर चर्चा करेंगे। तो आइए हम इस प्रस्तुति को शुरू करते हैं। तो जैसा कि हम जानते हैं, फैटी लीवर फैटी लीवर आज के युग में बहुत कॉमन है और मोटापा, डायबिटीज ये सब इसके भाई ही हैं। थोड़ा सा हम लोग लीवर के बारे में जानते हैं। लीवर शरीर का दूसरा सबसे बड़ा ऑर्गन है, उससे बड़ा स्किन, चमड़ा। हमारे चमड़े के बाद सबसे बड़ा स्थान हमारे शरीर में लीवर का ही है और ये हमारे पेट के ऊपरी पार्ट में दाहिने साइड में होता है। इसका कलर हल्का पिंकिश ब्राउन होता है, गुलाबी और भूरा से मिलता हुआ, और इसकी कंसिस्टेंसी, इसका टच, इसका फीलिंग सॉफ्ट होता है। लीवर को लेबोरेटरी ऑफ बॉडी बोलते हैं। हमारे शरीर का ये प्रयोगशाला है। बहुत सारे काम हमारा लीवर करता है और ये एक अकेला ऑर्गन है। तो यहाँ हम देख पा रहे हैं कि जहां तक न्यूट्रिशन का फंक्शन हो, खा भोजन के पाचन में बाइल देना हो, खून को रेगुलेट करना हो, कोई भी जहरीली पदार्थ या कोई भी टॉक्सिन्स को शरीर से निकालना हो, या बहुत से मेटाबॉलिक प्रोसेस जिसमें फैट का रेगुलेशन, शुगर का रेगुलेशन, इन सभी कामों में लीवर की जरूरत पड़ती है। तो लीवर हमारे शरीर के लिए बहुत ही जरूरी ऑर्गन है। जब भी लीवर में फैट का कंटेंट पांच परसेंट से ज्यादा हो जाता है तो हम उसे फैटी लीवर बोलते हैं।
ये एक जानना है कि पाँच परसेंट से नीचे है तो कोई बात नहीं, लेकिन पाँच परसेंट से अधिक होने पर हम फैटी लीवर को डिफाइन करते हैं और ये ज्यादातर ओवरवेट या ओबेज लोगों, मोटे लोगों में मिलता है। साथ ही डायबिटीज के साथ भी ये बहुत फ्रीक्वेंट मिलता है। वहां कोई जरूरी नहीं कि व्यक्ति मोटा हो ही। ये एक डाटा है कि हर चार में से एक व्यक्ति को फैटी लीवर है। उसमें वेट का कोई जरूरी नहीं, वेट कम भी हो सकता है, वो मोटा हो भी सकता है या नहीं भी, फिर भी हर चार में एक व्यक्ति आज के युग में फैटी लीवर से ग्रसित पाया जाता है। और ठीक उसी तरह हर दस में से नौ व्यक्ति आपको ओवरवेट मिलते हैं या ओबेज मिलते हैं, जिसमें डायबिटीज की संख्या अच्छी खासी हो जाती है। तो यहाँ हम देख पा रहे हैं कि फैटी लीवर किस तरह हमारे समाज को ग्रसित करता जा रहा है और ये एक अलार्मिंग है, इस पर हमारा ध्यान जाना बहुत जरूरी है। यहाँ हम फैटी लीवर के डिफरेंट स्टेजेस को देख पा रहे हैं। जैसे एक नॉर्मल लीवर पहले फैट का कंटेंट बढ़ने से फैटी लीवर होता है, जैसा कि मैंने बताया पांच परसेंट से ज्यादा होने पर फैटी लीवर बोलते हैं। जब फैट के कारण वहां सूजन, इन्फ्लामेशन, फाइब्रोसिस आदि होने लगे तो फिर वो लीवर फाइब्रोटिक होने लगता है और वो नैस, नॉन अल्कोहलिक स्टीटोहेपेटाइटिस की श्रेणी में आता है और अल्टीमेटली वो सिरोटिक्स हो जाता है, लीवर सिरोसिस की अवस्था को पहुंच जाता है। इस स्लाइड में हम समझाने का कोशिश कर, करेंगे कि फैटी लीवर में सिर्फ फैट बढ़ना है, जबकि नैस, स्टीटोहेपेटाइटिस, स्टीटोहेपेटाइटिस में इन्फ्लामेशन के मार्कर भी बढ़ जाते हैं, जैसे आ, फैट के साथ बलून डिजेनरेशन या कोई मोनोन्यूक्लियर सेल इन्फिल्ट्रेट, ये सब डिफरेंट तरह का, मतलब ये फैट लीवर, फैटी लीवर के एक अगला स्टेज है और उसमें फाइब्रोसिस का कंपोनेंट जैसे जैसे बढ़ता जाता है वो सिरोसिस की तरफ बढ़ता जाता है। फैटी लीवर के डिफरेंट कारणों को हम यहाँ देख पा रहे हैं, जिसमें सबसे कॉमन है ओबेसिटी और सेडेंट्री लाइफस्टाइल। ओवरवेट होना, ओबेज होना, मोटा होना, अपनी लाइफस्टाइल को स्थूल बना लेना, एक्टिव नहीं रहना, जरूरत से अधिक भोजन करना, कुछ मेटाबॉलिक डिजीज जैसे डायबिटीज वगैरह, कुछ लोग जेनेटिकली भी प्रीडिस्पोज होते हैं और कुछ मेडिसिन से भी फैटी लीवर होता है। लेकिन सबसे ज्यादा जो हम फैटी लीवर देखते हैं जिनका कारण मोटापा और फिजिकल एक्टिविटी में कमी होती है। ये स्लाइड मैंने आ, कल के टाइम्स ऑफ इंडिया से उठाया है और ये सेम बात तकरीबन कल हिंदुस्तान के सभी न्यूज़पेपर ने छापा है कि हमारे देश में 50 परसेंट एडल्ट्स हैं जो इनसफिशियंट फ़िज़िकल एक्टिविटी करते हैं। ये 2022 का स्टडी है जो लैंसेट ग्लोबल हेल्थ जर्नल में पब्लिश हुआ है। और इसमें एक और इंपॉर्टेंट बात है कि ये 50 परसेंट में संतावन परसेंट फीमेल्स हैं और बयालीस परसेंट आपके मेल। तो ये देखना है कि कितना हम लोग अपने आप को सेडेंट्री बनाते जा रहे हैं और ये बहुत ज़रूरी है कि हम अपने आप को एक्टिव रखें, अन्यथा आने वाले आ, कुछ सालों में यानी बीस तीस तक प्रिडिक्ट किया जा रहा है कि साठ परसेंट लोग मतलब अपना सेडेंट्री लाइफ बना लेंगे। वो काम से भागने लगे हैं, वो फ़िज़िकल वर्क घटा दिए हैं और ये फैटी लीवर, डायबिटीज़, जितने भी मेटाबॉलिक डिज़ीज़ हैं उसका रूट कॉज है। यही फिगर अगर हम सन 2000 में देखें तो वो 22 परसेंट के आसपास था। आज जस्ट थोड़े ही दिन के बाद ये 50 परसेंट हो गया और अगर इस पर सही समय पर एक्शन नहीं लिया गया तो ये बहुत जल्दी बढ़ते हुए 60-70 परसेंट पर आराम से पहुँच जाएगा और ये देश के लिए बहुत हानिकारक है। देश के पॉपुलेशन जो हेल्दी है उसको रखने में बहुत दिक्कत। जैसा कि हम देख पा रहे हैं, फैटी लीवर में सबसे बड़ा प्रिकर्सर होता है ओबेसिटी या ओवरवेट होना। यहाँ मैं एक बात क्लियर कर दूँ, ओवरवेट और ओबेसिटी में बहुत फाइन लाइन है। जैसे अगर बीएमआई किसी का 25 के ऊपर है तो हम उसको ओवरवेट कहते हैं, लेकिन अगर वही 30 के ऊपर हो जाए तो ओबेसिटी है। जस्ट एक फाइन लाइन है, लेकिन दोनों ही फैटी लीवर के प्रिकर्सर्स हैं। तो यहाँ हम देख पा रहे हैं कि एक तरह तरह के जंक फ़ूड उसके पास है, एक्टिविटी बिल्कुल नहीं है, वो फाइनली मोटापा का शिकार होता है। और जब उसके बॉडी में फैट का कंटेंट बढ़ता है, उसी तरह लीवर में भी फैट का कंटेंट बढ़ता है और लीवर में फैटी लीवर हो जाता है। साथ में आगे फिर फैटी लीवर का जो आगे का क्रम है, नैस, सिरोसिस आदि हो सकते हैं। ये स्लाइड मैंने रखा है कि आज बच्चों की स्थिति बहुत बुरी है। खेलने का परंपरा धीरे धीरे टूटता जा रहा है। बच्चे जंक फ़ूड अधिक खा रहे हैं। पढ़ाई के प्रति पेरेंट्स का दबाव, बच्चों का खेल कूद से बिल्कुल ध्यान हट रहा है और वो डिफरेंट तरह के वीडियो गेम्स के तरफ़ आकर्षित हो रहे हैं। तो आज हम देख पा रहे हैं बीच में कि एक हेल्दी बच्चा है, वो वीडियो गेम्स के कारण, हाई फैट डाइट के कारण, पर खेलने का समय नहीं हो, वह ऑल स्टडी नो गेम्स, तो हल्का ओबेसिटी गेन करता है। अब ओबेसिटी गेन होने के बाद, मोटापा होने के बाद वो और मूवमेंट कम करना शुरू कर देता है, उसे और दिक्कत होने लगती है और ये एक विशियस साइकिल है, वह एक कुचक्र में फंस जाता है और धीरे धीरे वो मोटा होते जाता है और फर्दर एक हम बच्चे से एक मोटा एडल्ट को पैदा करते हैं और जो हर डिज़ीज़ से ग्रसित होता जाता है। डायबिटीज़ और फैटी लीवर में बहुत समानताएँ हैं, दोनों एक दूसरे के को एग्जिस्टेंट एंटिटी है। इस तरह से आप देख सकते हैं, जैसे एक डायबिटिक में फैटी लिवर होने का चांस तीन फोल्ड, थ्री फोल्ड से ज्यादा होता है और वो बहुत कॉमन है। ठीक उसी तरह एक फैटी लिवर के व्यक्ति में दो से चार फोल्ड ज्यादा डायबिटीज होने की संभावनाएँ रहती। तो दोनों में एक चोली दामन का संबंध है, दोनों ज्यादातर केस में साथ में एग्जिस्ट करते हैं। उनके कंप्लेन के रूप में आप पा सकते हैं कि किसी किसी को हल्का थकान या दाहिने साइड में अपर एब्डोमेन में हल्का डिस्कम्फर्ट उसको फील होता है, अदरवाइज कोई बहुत सिम्टम अर्ली फैटी लिवर से हो ये नहीं होता है। फैटी लिवर के डायग्नोसिस के लिए आ, हम लोग कई तरह के चीज यूज करते हैं, जिसमें कुछ ब्लड टेस्ट है, अल्ट्रासाउंड, फाइब्रोस्कैन, एमआरआई और फाइनली लीवर बायोप्सी। तो फैटी लिवर में ये तीन चार चीज से हम डायग्नोसिस करते हैं, जिसे एक एक करके हम लोग थोड़ा बहुत आगे समझेंगे। ब्लड टेस्ट में एसजीपीटीओटी जो लीवर एंजाइम्स हैं वो बढ़े मिल सकते हैं, लेकिन ये कोई जरूरी नहीं है। कहीं कहीं 80% एनएफएलडी के पेशेंट्स में नॉर्मल एएलटी मिलते हैं। हकीकत यह है कि जब तक वो नैस में कन्वर्ट नहीं करे, नॉर्मली फैटी लिवर में एसजीपीटीओटी बढ़े ये जरूरत नहीं है। उसके बाद कुछ स्कोरिंग सिस्टम्स हैं, FIB four, NFS, NFLD fibrotic score, ये सब में एसजीपीटी, एसजीओटी के अलावा कुछ चीज को इंक्लूड किया जाता है, जैसे age, platelet count, BMI, fasting glucose, albumin, ये सब लेने से इसकी स्पेसिफिसिटी और बढ़ाई जाती है। और ये सब चीज आपको नेट पे भी मिल जाते हैं, आप सबका डाटा भरिए, आपको स्कोर दे देता है। फैटी लिवर के डायग्नोसिस में ultrasound most commonly use entity है, ये हर जगह अवेलेबल है, इकोनॉमिकल है, लेकिन दिक्कत ये है कि जब तक 25% से अधिक फैट कंटेंट लीवर में नहीं बढ़े, ये पिकअप करना इसके लिए बहुत आसान नहीं है। तो ये पिकअप तो करता है बट डिलेड पिकअप करता है। दूसरा है फाइब्रोस्कैन, ट्रांजिएंट इलास्टोग्राफी, ये 10% से ऊपर ही फैट कंटेंट होने पर ये पिकअप करने लगता है। और दूसरा ये फाइब्रोसिस को भी पिकअप करता है, इजी टू ऑपरेट है। तो ये आजकल इसका चलन प्रचलन बढ़ता जा रहा है। इसमें हम लोग दो पैरामीटर देखते हैं, लीवर स्टिफनेस मेजर जो कि फाइब्रोसिस को बताता है, दूसरा कैप स्कोर जो कि लीवर में फैट कंटेंट को बताता है। ये एमआरआई रिलेटेड एक तीसरा टेस्ट है, ये बहुत ही सेंसिटिव है, ये एक परसेंट से ऊपर ही फैट को पिकअप करता है, लेकिन ये महँगा है, कम्बरसम है, हर जगह अवेलेबल नहीं है, लेकिन ये बाकी दोनों मॉडलिटी से ज्यादा प्रिसाइज है। लीवर बायोप्सी गोल्ड स्टैंडर्ड है एनएफएलडी, नैस आदि के डायग्नोस करने के लिए, लेकिन ये इन्वेसिव है, कॉमन प्रैक्टिस में नहीं है। लेकिन आज भी जहां कंफ्यूजन हो या रिसर्च पर्पस में इसी की प्रायोरिटी होती है। ये एक चार्ट से दिखाने का कोशिश कर रहा हूं कि एक व्यक्ति जिसको non alcoholic fatty liver disease है तो उसमें 70 से 75 परसेंट लोग सिर्फ फैटी लीवर के रूप में या माइल्ड इन्फ्लामेशन के रूप में रहते हैं, लेकिन 20-25 परसेंट नैस में प्रोग्रेस करके और फिर उसके अगले रूप में जैसे cirrhosis, liver cirrhosis related complication के रूप तरफ बढ़ जाते हैं। अगर इनको कंट्रोल किया गया डिफरेंट मेजर्स से, जिसको हम आगे डिस्कस करेंगे, तो फिर ये वहां पर रोका जा सकता है। एक स्टेज तक फैटी लीवर रिवर्सिबल है, लेकिन एक स्टेज के बियॉन्ड आप बहुत कुछ नहीं कर सकते। तो अभी हमने समझा कि non alcoholic fatty liver disease एक स्टेज तक रिवर्सिबल है, इसलिए उसको उस लेवल तक रोकने के लिए हर प्रयास करना चाहिए और इसमें कहीं भी कोताही नहीं होना चाहिए। अब इसके लिए क्या-क्या ट्रीटमेंट ऑप्शन हमारे पास अवेलेबल है, हम इसके ट्रीटमेंट को चार स्तंभ में बांटेंगे। पहला है डाइट, भोजन। दूसरा है एक्सरसाइज। ये दोनों भी लाइफस्टाइल के ही पार्ट हैं, बट कुछ जो लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन में जैसे टॉक्सिन्स नहीं लेना, अपने एडिक्शंस को कम करना, ये भी उसमें हम तीसरा जोड़ेंगे। और चौथा है मेडिकेशन। चूंकि ये लाइफस्टाइल रिलेटेड डिजीज है, इसलिए यहाँ डाइट और एक्सरसाइज का बहुत सारा रोल है। ड्रग्स का रोल बहुत लिमिटेड है और ड्रग्स 20-30 परसेंट, दस से 30 परसेंट रूप में ही इफेक्टिव हैं, या कुछ स्पेसिफिक कारण है तो आप उसको टैकल कर सकते हैं। इसलिए एक non alcoholic fatty liver disease के पेशेंट को डाइट और एक्सरसाइज पर बहुत ही ध्यान देना चाहिए और उसको कंट्रोल करके आप इसके हर अगले परिणामों से बच सकते हैं। और कोर क्या है? कोर है वेट लॉस करना, क्योंकि ये वेट गेन करने से हुआ है। तो आपका जो वेट बढ़ रहा है उसको अगर आप कंट्रोल कर पाए, वो डाइट से हो, एक्सरसाइज से हो, तो आप इसे रोक सकते हैं। जैसे अगर कोई फाइब्रोटिक कंपोनेंट जिसमें हो गया, जिसको नैस बोलते हैं, उसमें अगर आप 10 परसेंट, 7 से 10 परसेंट वेट लॉस करते हैं तो वो रिवर्ट होता है। वैसे ही फैटी कंपोनेंट है तो 5 परसेंट भी वेट रिडक्शन करने पर आपको फैट में, फैटी कंटेंट में रिडक्शन मिल जाता है।
हाँ, एक ध्यान ये रखने की बात है कि बहुत इंथुजियास्टिक वेट लॉस, बहुत फास्ट वेट लॉस नहीं होना चाहिए। वेट लॉस एक से दो पाउंड पर वीक के रेट से ज़्यादा नहीं करना चाहिए, अन्यथा रैपिड वेट लॉस भी फैटी लीवर का एक कारण होता है। डाइट में सबसे ज़्यादा चर्चा होता है मेडिटेरियन डाइट। मेडिटेरियन डाइट को हम ऐसे ले सकते हैं, मेडिटेरियन स्पेन के आसपास के कुछ इलाकों को में ये बहुत कॉमन है और एक तरह का ये होल ग्रेन खाना, क्रूड खाना, इस तरह का चीज है। जैसे आप यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ फ्रूट, वेजिटेबल्स, होल ग्रेन, इस सबको प्राथमिकता दिया गया है कि आप उसको खाएँ और कुछ चीज को आप रेगुलर नहीं, जैसे जो थोड़ा सा रिच डाइट है जैसे पोल्ट्री, एग, चीज, इस सबको सप्ताह में एक बार लें। नॉनवेज में को जितना कम कर सकें, फैटी डाइट को जितना कम कर सकें, पानी प्रचुर मात्रा में पिए, दही जैसे फर्मेंटेड प्रोडक्ट को शामिल करें, ये सब मिला के मेडिटेरियन डाइट होता है। और यहाँ चूंकि बहुत जगह ओलिव ऑयल को बोला जाता है, चूंकि इस एरिया में ओलिव ऑयल ही प्रैक्टिस में है इसलिए ओलिव ऑयल पर चर्चा है, लेकिन इंडियन कंटेक्स्ट में आप दूसरे ऑयल से भी उसको रिप्लेस कर सकते हैं। ऑयल में सबसे इंपॉर्टेंट है कि ऑयल का रिपीटेड फ्राइंग जो हमारे यहाँ का कल्चर है नहीं होना चाहिए। ऑयल में आप जितनी भी ऑयल को फ्राई करेंगे तो उसका सेचुरेटेड कंटेंट बढ़ता जाता है, जो कि आपके सेहत के लिए हानिकारक है। ये मेडिटेरियन डाइट को ही एक नटसेल में हम लोग समझाने का कोशिश कर रहे हैं कि यहाँ पे एक चीज पे बहुत स्ट्रांग मना है, जैसे शुगर, चीनी युक्त चीज को जितना मिनिमाइज करें। प्रोसेस्ड फूड, इसमें नोवा क्लासिफिकेशन एक है जिसमें हाईली प्रोसेस्ड फूड की बात की जाती है, वो बिल्कुल ही मना है। प्रोसेस्ड प्रोसेसिंग के द्वारा फूड का न्यूट्रिटिव वैल्यू लॉस हो जाता है, साथ में उसमें जो प्रिजर्वेटिव्स आदि मिलाए जाते हैं वो और हानि करता है। तो प्रोसेस्ड फूड से हमें जहां तक हो बचना चाहिए। तो जैसा हम लोग डिस्कस किए कि भाई पानी पूरा से पीना है, तली चीजों से बचें, अपना आहार को मॉडरेट में रखें, नियंत्रण रखें, थोड़ा खाएं, फ्रीक्वेंट खाएं, फल सब्जियों से अपने प्लेट का आधा से अधिक पार्ट फल सब्जियों से भरें और शराब आदि जो नशा आदि का चीज है उसको जहां तक हो अवॉइड करें। ये स्लोगन यहाँ से आता है कि अगर हम योग, आयुर्वेद का बात करें, योग का, तो वहां बोला जाता है कि भोजन को पीना चाहिए और पानी को खाना चाहिए। मतलब भोजन को इतना चबाओ कि वो पीने जैसा हो गया और पानी को धीरे धीरे पियो। तो अगर आप भोजन को खूब चबा चबा के खाएंगे तो उसमें संतुष्टि ज्यादा मिलेगी और आप कम भोजन में अपने आप को ज्यादा संतुष्ट कर पाएंगे, आपका पेट भरा भरा फील होगा।
इसलिए धीरे धीरे खाएँ, खूब चबा के खाएँ। कॉफी के बारे में भी बहुत सी बात होती है और वास्तव में कॉफी बहुत से स्टडीज में देखा गया है कि कॉफी फैटी लीवर में प्रोटेक्टिव रोल है कॉफी का। जैसे ये लीवर का कुछ प्रक्रिया, लीवर में ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस, लिपिड एक्यूमुलेशन को कम करता है तथा बीटा ऑक्सीडेशन को बढ़ावा देता है और इस प्रकार वो और इन्फ्लामेशन आदि को कम करता है। लेकिन यहाँ एक चीज ध्यान रखना चाहिए कि कॉफी में अगर आप एडिटिव्स जैसे क्रीम, शुगर, चॉकलेट आदि मिला देते हैं तो फिर इसका जो बेनिफिशियल इफेक्ट है, जो इसका फायदे वाली बात है, वो खत्म हो जाता है। तो एक्सरसाइज में ये ध्यान रखना है कि बहुत लोग आपको मिलेंगे, बहुत हमारे पेशेंट बोलते हैं कि हम तो हम तो टहलते हैं, बहुत सा एक्सरसाइज करते हैं, स्टिल हमारा मोटापा कम नहीं हो रहा है। लोग दो तीन बार प्राणायाम किए उसी को एक्सरसाइज मान लेते हैं। एक्सरसाइज का क्वालिटी होना चाहिए, फिर क्वांटिटी भी होना चाहिए। तो हम दो एक्सरसाइज का टाइप यहाँ देख पा रहे हैं, कुछ एरोबिक एक्सरसाइज है और कुछ रेसिस्टेंस एक्सरसाइज है। एरोबिक्स में भी माइल्ड, मॉडरेट और स्टर्नस होता है। तो मॉडरेट एक्सरसाइज करना चाहिए, स्टर्नस भी आप कर सकते हैं और इसमें कई प्रकार हैं, जैसे साइकिलिंग हो गया, तेज चलना, जॉगिंग, स्प्लिंट्स, स्विमिंग, ये सब मॉडरेट एरोबिक एक्सरसाइज में आता है और इसका क्वांटिटी हमको ग्रेजुअली बढ़ाते रहना है। टारगेट हमारा वेट लॉस है। अगर हमारा वेट लॉस जिस एक्सरसाइज और डाइट पे नहीं हो रहा है तो आगे हम उसको और इंटेंसिफाई करेंगे, क्योंकि कोई भी फायदा अगर फैटी लीवर में होना है तो वो वेट लॉस से होना है और उस वेट लॉस को अचीव करने के लिए हमको ग्रेडेड एक्सरसाइज बढ़ाना है और डाइटरी रिस्ट्रिक्शंस को लगाना है। दूसरा एक्सरसाइज का टाइप है रेसिस्टेंस एक्सरसाइज, इसमें आता है वेट लिफ्टिंग, वेट उठाना, और दूसरा है आप अपने बॉडी वेट को ही वेट लिफ्टिंग के तरह यूज करें, जैसे पुशअप मारना, प्लैंक्स, लुंजेस। तो ये जो एक्सरसाइज है ये कुछ योगा का प्रकार है जिसमें आप बॉडी वेट को होल्ड करते हैं, योग भी इसमें आता है। तो ऐसे रेसिस्टेंस एक्सरसाइज से आपका मसल एग्जर्ट करता है और ये अच्छा कैलोरी बर्न करता है। तो यहाँ ये मैं फिर इंफेसिस कर दूंगा कि एक्सरसाइज एक जस्ट प्रोटोकॉल टाइप नोमेनक्लेचर, हाँ सुबह गए आधा एक घंटा घूम लिए, ऐसा नहीं होगा। आपको टारगेटेड एक्सरसाइज करना पड़ेगा जिससे आपका वेट लॉस हो और तब फैटी लीवर से आप अपने लीवर को नॉर्मल कर पाएंगे। जैसा कि मैंने अभी डिस्कस किया कि मॉडरेट इंटेंसिटी और विगरस इंटेंसिटी एरोबिक एक्सरसाइज में running, swimming, cycling, brisk walking, swimming आदि आते हैं और मसल स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइज में वेट लिफ्टिंग या स्क्वाट मारना, प्लैंक्स मारना, लुंजेस मारना, ये सब आते हैं।
ये एक गाइडलाइन है ये, लेकिन ऐसा मत समझिए कि फैटी लीवर के लोगों के लिए, ये कॉमन पीपल के लिए। फैटी लीवर के व्यक्ति को इससे ज्यादा करना है। एक कॉमन व्यक्ति को हेल्दी रहने के लिए एटलीस्ट डेढ़ सौ मिनट हर सप्ताह मॉडरेट इंटेंसिटी का एरोबिक एक्टिविटी, एरोबिक एक्सरसाइज करना चाहिए। साथ में दो दिन उनको मसल स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइज, जिसमें वेट लिफ्टिंग है, प्लैंक्स है, करना चाहिए। ये नॉर्मल लोगों के लिए आप कम ड्यूरेशन से स्टार्ट करें, पांच दस मिनट से स्टार्ट करें, उसे धीरे धीरे बढ़ाते हुए एक घंटा तक ले जाएं। लेकिन एक फैटी लीवर वाले व्यक्ति को इससे अधिक करना है, क्योंकि वहां टारगेट है वजन घटाना, वेट लॉस। ये एक पेपर लास्ट ईयर दिसंबर के आसपास British journal of sport medicine में पब्लिश हुआ, उसमें बड़ा अच्छा ये चर्चा में भी आया कि अगर हम फास्ट वॉकिंग करते हैं तकरीबन चार से आठ किलोमीटर पर आवर से, तो एक सिग्निफिकेंट डिक्रीज टाइप टू डायबिटीज में लोगों में देखा गया होता है। तो इस तरह से ये फैटी लीवर को भी कम करता है। तो एक्सरसाइज का क्वालिटी इंप्रूव करें, जस्ट गप करते हुए घूमने से काम नहीं चलेगा। यहाँ हम देख रहे हैं कि कुछ लाइफस्टाइल टिप्स जिससे हम फैटी लीवर नैस को टैकल कर सकते हैं, जैसे रेगुलर अपने आप को मेडिकल चेकअप से गुजारें ताकि कोई भी चीज पता चल सके, छोटा मील और लिमिट में मील लें, शुगर शुगरी ड्रिंक्स को, शुगर लेने को अवॉइड करें, रेगुलर एक्सरसाइज का हैबिट डेवलप करें, सफिशिएंट नींद लें, एनफ विटामिन मिनरल्स का प्रचुर मात्रा में सेवन करें। थोड़ा दवाइयों पर फार्माकोलॉजिकल ट्रीटमेंट में सबसे ज्यादा स्टडीज और यूज हुआ है विटामिन ई का, बहुत दिनों से यूज होता रहा है फैटी लीवर में। उसके अलावा पायोग्लिटाजोन, सारोग्लिटाजार, यूडीसीए, मेटफॉर्मिन आदि ड्रग्स यूज हो रहे हैं, बहुत दिनों से यूज हो रहे हैं और इनका वैरिंग रिजल्ट भी है। जहां तक कुछ फाइब्रोटिक लोग हो जाते हैं उसमें ओबेटोकोलिक एसिड और सारोग्लिटाजार का अच्छा स्टडीज है। आजकल नए ड्रग्स के रूप में सीमाग्लूटाइड, जो कि ग्लूकागोन रिसेप्टर एनालॉग है, थायराइड हार्मोन रिसेप्टर एनालॉग जैसे रेस्मिटिरोम, ये अभी जस्ट अप्रूव हुआ है। S G L T inhibitor जो कि डायबिटीज में आजकल फ्रीक्वेंटली यूज होता है, डेपाग्लिफ्लोजिन एंड इम्पाग्लिफ्लोजिन, ये भी आजकल फैटी लिवर में यूज हो रहे हैं। तो ड्रग्स बहुत आ रहे हैं, बहुत स्टैब्लिश हैं अभी, बट जैसा कि मैंने शुरू के स्लाइड में बोला था कि ड्रग्स का रोल दस, बीस, तीस परसेंट से ज्यादा नहीं है, क्योंकि ये लाइफस्टाइल रिलेटेड डिजीज है, लाइफस्टाइल से आपको टैकल करना पड़ेगा। कुछ टिप्स जिससे हम फैटी लीवर से बच सकते हैं: बैलेंस डाइट लें, स्मोकिंग अवॉइड करें, अल्कोहल अवॉइड करें, कार्बोहाइड्रेट के कंजम्पशन को लिमिट करें, प्रोसेस्ड फूड बिल्कुल अवॉइड करें, और रेगुलर एक्सरसाइज का हैबिट डालें। इन सब बातों से हम फैटी लीवर से बच सकते हैं। अभी फरवरी मार्च में आईसीएमआर और नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूट्रिशन ने एक गाइडलाइन जारी किया था, जिसमें इन्होंने दो बातें बहुत स्ट्रांगली कॉमन पीपल के लिए बताई हैं, जो लाइफस्टाइल रिलेटेड डिजीज को ध्यान में रख के बनाया गया है। गाइडलाइन नंबर नाइन है कि हमें हेल्दी लाइफस्टाइल को अडॉप्ट करना चाहिए, जिससे ओबेसिटी, ओवरवेट होना और पर्टिकुलरली एब्डोमिनल ओबेसिटी को हम प्रिवेंट कर सकें। फिर गाइडलाइन टेन में उन्होंने बताया कि हमें फिजिकल एक्टिव भी, फिजिकली एक्टिव रहना है, रेगुलर एक्सरसाइज करना है। तो यहाँ भी उन्होंने एक कॉमन पॉपुलेशन को इन सब चीजों के प्रति आगाह किया है, क्योंकि आज हमारे देश में जैसे जैसे हम इन्फेक्शन रिलेटेड डिजीज को काबू पा रहे हैं, लाइफस्टाइल रिलेटेड डिजीज बढ़ता जा रहा है और fatty liver, non alcoholic fatty liver, आजकल उसे मेटाबॉलिक एसोसिएटेड एमएएसएलडी भी बोलते हैं, का प्रिवेलेंस बढ़ता जा रहा है, दिनों दिन ही बढ़ते जा रहे हैं। और इन्हें रोकने के लिए हर कारगर कदम एक्सरसाइज के लेवल पर, डाइट के लेवल पर, अगर पॉसिबल हो ड्रग के लेवल पर भी लेना चाहिए। आगे हम लोग कुछ क्वेश्चन ले सकते हैं।
और आनंद, ये आजकल जो आ, ये जो नए नए गैजेट्स हैं ना, बच्चों में प्रॉब्लम ये हो रहा है कि वो बाहर का आउटडोर गेम, जैसा आपने बताया कि आउटडोर गेम्स तो लगभग खत्म हो गया, और ये इंडोर गेम्स में या तो टेलीविजन के सामने बैठे हुए हैं, मोबाइल देख रहे हैं, कुछ खेल रहे हैं, और फिजिकल एक्टिविटी कम हो गया।
देख लिए, ऐसा ऐसा ऐसा
दूसरी बहुत सारी और खासतौर से लेडीज में भी ये प्रॉब्लम बढ़ता जा रहा है और भी।
ये एक आ, आ, जैसे आप वेस्टर्न सोसाइटी को देखिए तो वहाँ लोग five eight five days a week, in fact की एक बार ऑस्ट्रेलिया में चर्चा हो रहा था कि फोर डेज ए वीक हम लोग काम करेंगे, लेकिन वो क्या करते हैं, वो लीजर टाइम में वो वॉयज पर निकलते हैं, समुद्र किनारे जाएँगे, दौड़ेंगे, खेलेंगे, कूदेंगे, वो अपने लीजर टाइम को उस तरह से स्पेंड करते हैं। हमारे यहाँ कल्चर डिफरेंट है, हम अपने लीजर टाइम को सोने में, मूवीज देखने में या खाने पीने वाले पार्टीज में इस तरह से यूज करते हैं, पर इस तरह से यूज करते हैं।
नई नई चीज, हाँ, नया नया चीज बना बना करके खा रहे हैं।
तो थोड़ा सा ये ये एडॉप्शन, चूंकि हम लोग ये थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज जो ट्रॉपिकल कंट्रीज है, यहाँ पे लोगों में गरीबी रही शुरू में, तो एक ऐसा फूड के प्रति ज्यादा ही पॉसेसिवनेस है, और जब भी छुट्टी हुआ या हर पार्टीज में, इनफैक्ट की जितना वेराइटी का खाना इंडियन कुजीन में है, बाकी सबके वेराइटी कुजीन <laughs> में ऐसा नहीं है, तो ये सब चीज भी थोड़ा ऐड करता है <laughs> इस तरह से।
हम्म। नहीं। अच्छा, और दूसरा बात ये कि जो आपका सटाइटी सेंटर है उसको पता करने में कि आपका पेट भर गया कि नहीं भर गया, कुछ समय लगता है। अगर आप उससे कम पीरियड में आप जल्दी खा लीजिएगा तो उसके बाद क्या होगा, you are looking for a bed, कि जरा आराम मिले, जरा सो लें।
हाँ, टाइम लगता है। हाँ हाँ हाँ
तो खाना खाने के बाद जो बेड खोजता समझिए ज्यादा खा लिया, और बाद में फिर वो क्या करेगा, जो खा लिया सो खा लिया उसने।
यस। इसी में अगर आप स्लो खाते हैं, अगर आप स्लो खाते हैं, चबा चबा के खाते हैं, तो सटाइटी सेंटर को फीडबैक जाने लगता है।
हाँ।
माउथ एप्लीकेशन से आपका एक सटाइटी सेंटर ज्यादा जल्दी स्टिमुलेट होता है।
हाँ, फीडबैक देता है। जी जी।
और दूसरा एक बात है, ये भी हम कहना चाहते हैं कि ये एनिमल्स में और ह्यूमन बीइंग में फर्क बस इतना ही है कि अगर एनिमल का पेट भर जाएगा तो फिर दोबारा कोई चीज चाहे तो कुछ भी दे दीजिए वो नहीं खाएगा। लेकिन इंसान जो है वो जो है वो पेट भरने के बाद भी अगर उसका चाहे रसगुल्ला आ गया या कोई अमरस आ गया या कुछ चीज आ गया तो जरूर खा लेगा वो।
हाँ हाँ हाँ।
तो इसलिए वो एक्स्ट्रा ईटिंग हो जाता है वो खास तौर से।
यस यस सर
तो ये सब जो है हम लोग यहाँ बड़ी भ्रांति है जिसको हम लोग को समझना पड़ेगा इस बात को।
बिल्कुल बिल्कुल। हम आ, कई पेशेंट को मैं बताता हूँ कि देखिए एक ह्यूमन ही ऐसा ऊपर वाला का बनाया हुआ जानवर है जो टाइम से खाता है, तीन टाइम बना दिया है, भूख रहे ना रहे ठूस ठूस के खाता है। आप कभी नेशनल ज्योग्राफी चैनल या किसी जगह देखें शेर को भी कि अगर भूख नहीं रहेगा तो हिरन के बगल में लेटा रहेगा, वो हिरन खा रहा है, जब उसको भूख लगती है तब वो खाता है, एक बात, तब वो शिकार के लिए निकलता है। और वो दस शिकार को चेज करता है तो उसमें एक दो पकड़ाता है, बाकी भाग जाता है, क्योंकि ये खाने के लिए शिकार करता है और बाकी जान बचाने से भागता है, तो उसकी इंतुजियाज्म हमेशा ज्यादा रहती है।
हम्म।
तो मेहनत वो दसों में किया, लेकिन भोजन एक दो में मिलता है। हमेशा वो मेहनत से कम खाता है, इसलिए उसको डिजीज कम होता है। और हम लोग मतलब जैसे गाड़ी अगर गैराज में हो, हम डेली तेल नहीं भरते, लेकिन हम किसी भी रेस्ट में हो या एक्टिव हो, हमारा टाइम बना है उस समय हम खा जरूर लेते हैं।
तो हम समझते हैं कि बेसिकली इसमें जितना ड्रग काम करता है उससे दस गुना ज्यादा काम करे अगर हम अपने लाइफ स्टाइल को मॉडिफाई करें, एक्सरसाइज करें, भोजन न बढ़ने दें और जो है वो खाने पीने में ऊंची क्वालिटी को उसको चेंज करें ऐसा जिससे हमारे बॉडी में फैट ज्यादा इकट्ठा ना हो।
बिल्कुल।
खासतौर से जैसे कि मान लीजिए अब आजकल सीजन आम का है तो लोग आम और मिला करके दूध में मिला कर आम रस बना लिया, दो गिलास पी लिया, उसके बाद आपको खाना नहीं खाने लायक खाने लायक है, फिर भी आप बैठ के खाना खाना शुरू कर देते हैं, तो उससे ज्यादा आपको बॉडी में कैलोरी मिलेगा पूरा।
बिल्कुल बिल्कुल। Yes sir, yes sir. एक बात और होता है कि बहुत बार लोग बात करते हैं कि आइडियल बॉडी वेट क्या रखना चाहिए, तो ऐसे तो बीएमआई वगैरह कितने चीज हैं जो आप नेट पर अपना डाटा डाल के निकाल ले सकते हैं। नॉर्मली 25 के नीचे वाले को नॉर्मल माना जाता है बीएमआई में, 25 से 30 वाले को ओवरवेट और 30 के ऊपर वाले को ओबीज माना जाता है। लेकिन एक वर्किंग फार्मूला है कि हम अपने हाइट को सेंटीमीटर में निकाल लें और उसमें से 100 घटा दें, तो जो आता है उससे 3-4 किलो 5 किलो कम तक को हम एक लक्ष्मण रेखा माने कि इसके नीचे हम अपना वेट रखेंगे, तो वो एक आइडियलिस्टिक और इजी टू फॉलो अप्रोच होगा,
जी जी। हाँ, ये इजी होगा बिल्कुल, आप अपने आप पता लगा सकते हैं तुरंत।
इजी होगा।
जी एग्जैक्टली।
हाँ हाँ हाँ।
लोग असल में एक्चुअली इसके लिए अवेयर नहीं है, लोगों को पता नहीं है। पहले ये कहते थे कि खाता पीता आदमी घर का खूब मोटा ताजा इसलिए बड़ा अच्छा है, लेकिन ये नहीं पता आज के रेट में कहिएगा तो जिसको खाएगा हम कहेंगे वो बीमार है, क्योंकि बेसिकली दुबले पतला आदमी ज्यादा बीमार वही है जो कि खाता पीता, इसको हम कहते हैं खूब मोटा है, खा पी रहा है तो। और ये प्रॉब्लम बचपन से हो जाता है लगता है। कुछ छोटे छोटे बच्चे लोग भी जो है मोटे मोटे होते हैं, अगर आप देखिए उनको तो बाद में जाकर के ओबेसिटी वो खूब होता है उनको, उनका सेल पॉसिबली जो है वो सोल्व हो जाता है।
बिल्कुल। चाइल्डहुड ओबेसिटी, चाइल्डहुड ओबेसिटी में बहुत परेशानी होती है। एक क्या होता है, बहुत बड़ा प्रॉब्लम ये है कि चाइल्डहुड ओबेसिटी में नंबर ऑफ फैट सेल बढ़ जाते हैं।
जी।
और वो इजिली एक एडल्ट के समय फटाक से स्वेल हो जाएँगे, जबकि जो आदमी एडल्ट में ओबेज होता है तो उसमें नंबर जल्दी नहीं बढ़ता, वो स्वेल हो जाते हैं सेल।
एग्जैक्टली
तो अगर पहले ही से नंबर ज्यादा है और वो स्वेल करेंगे तो वो एकदम मॉरिबॉन्ड ओबेसिटी हो जाएगा।
साइज़ बढ़ जाता है तो इसलिए बचपन ओबेसिटी का वाला बात तो ध्यान बचपन से रखना पड़ेगा आपको कि जब बच्चों को ज्यादा खिला पिला के खूब मोटा ना कर, नहीं तो वो आगे जाके बहुत प्रॉब्लम करेगा।
बिल्कुल बिल्कुल।
जी, और कोई क्वेश्चन हम लोग का कोई पब्लिक से?
कि सर अ, मुझे अगर ऐसा कुछ क्या ऐसा अपनी बॉडी में फील हो कि मुझे लगे कि मुझे फैटी लीवर जैसा कोई डिजीज हुआ है, कौन से सिम्टम्स आए तो मुझे स्पेशलिस्ट को मिलना चाहिए?
डॉक्टर बताएँगे आप?
यस, हाँ हाँ बता रहे। देखिए फैटी लीवर एज पर से, जैसा कि मैंने एक स्लाइड में बताया भी कि कोई सिम्टम नॉर्मली देता नहीं है। कुछ लोग को फटीग होना जो नॉन स्पेसिफिक सिम्टम है, या राइट साइड अपर एब्डोमेन में थोड़ा सा भारीपन फील हो सकता है। बट जानना यह है कि अगर आपका वेट ज्यादा है तो आप बहुत चांस है कि आपको फैटी लीवर होगा। आप एक सिंपल अल्ट्रासाउंड करा लें, उसमें पिकअप हो जाएगा। फिर जैसा होगा आप अपने डॉक्टर से मिलेंगे तो फिर आगे वो प्लान करें। बस फैटी लीवर डायग्नोस करना बड़ा चीज नहीं। अगर हम ओवरवेट हैं, पेट पे चर्बी दिख रहा है, तो ज्यादा चांस है हमको फैटी लीवर होगा। बस एक अल्ट्रासाउंड सब कुछ कह देगा। हाँ, symptom fatty liver, early fatty liver में सिम्टम नहीं होता अनलेस वो कॉम्प्लिकेशन से ग्रसित हो जाए।
हम्म। कभी कभी ये भी कहते हैं पेशेंट लोग की है जब जर्क लगता है तो लिवर चूंकि उसका स्वोलन हुआ थोड़ा, लगभग फैट जमा है, तो अगर वो कभी जर्क लगा, गाड़ी में बैठे जर्क लगता है तो वहां पर भारीपन आपको लगेगा राइट साइड में।
भारीपन होता है या कुछ इस तरह से।
हाँ, भारीपन राइट साइड में।
हाँ, सर्वत लीवर का कैप्सूल पेन सेंसिटिव होता है, अंदर लीवर में पेन सेंसेशन नहीं होता है।
जी जी जी। एग्जैक्टली।
तो अगर वो स्वेल किया, कैप्सूल को स्ट्रेच किया तो एक ड्रैगिंग फील होता है लोग।
हाँ, तो लिवर स्ट्रेचिंग स्ट्रेचिंग होता है उसमें। जी जी।
अ, कि सर ये मुझे अगर फॉर एन एग्जांपल अगर मुझे फैटी लिवर डिजीज होता है तो मुझे कितने टाइम तक मेडिसिन लेनी चाहिए और क्या मेरा लीवर ठीक से अ, पहले की तरह हो जाएगा?
हम्म हम्म। नहीं, बिल्कुल हो जाएगा, लेकिन मेडिसिन लेने से पहले इंपॉर्टेंट बात है कि अपना लाइफ स्टाइल बदलें और एक्सरसाइज करें, वेट ना बढ़ने दें, वेट घटाएं। अगर डायबिटीज है साथ में ज्यादातर होता है लोगों को, तो डायबिटीज का प्रॉपर कंट्रोल रखें और उसके बाद भी जो दवाओं की जरूरत होगी दिया जाए। दवा देने के बाद थोड़ा समय बाद आपको फाइब्रोस्कैन वगैरह सुधार हो जाता है, लेकिन जब तक बॉडी वेट नहीं घटाएंगे आप तब तक फिर आपका प्रॉब्लम बढ़ेगा। बॉडी वेट घटाना बहुत इंपॉर्टेंट है और ये लाइफ घटाना, एक्सरसाइज करना, ये सब हमेशा के लिए रखना पड़ेगा। इसको लिए तो कोई लिमिट नहीं है, कब तक आप स्वस्थ रहना चाहते हैं तब तक अपना एक्टिविटी करिए। और जहाँ भी आपने गड़बड़ गड़बड़ किया या जहाँ भी आपने उल्टा सीधा खाना पीना खाया और लाइट एक्टिविटी कम किया तो वहाँ हमेशा फिर आपका वेट बढ़ना शुरू हो जाएगा। इसलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपको इसको एक बना लेना है सिस्टम कि हमको आगे हमेशा के लिए अपने आपको फिट रखने के लिए अपने आपको ठीक रखना पड़ेगा, एक्सरसाइज करना पड़ेगा और आपका वेट ना बढ़ने दें, खाने पीने में मॉडिफाई करें जिससे कि ज़्यादा फैट ना बढ़े बॉडी में। Thank you doctor, thank you.
Thank you.